TRS vs FAL के बीच में होने वाले आज के पहले ECS T10 Spain Barcelona match के बारे में एक एक प्लेयर का पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आने वाला है, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है इस मैच का, आपको पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा। बस आपको एक ही चीज करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर के आखिरी तक का पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लग जाए तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। उसके अलावा अगर आपको इसी मैच की टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का, तो हमारी खुद की फाइनल टीम से ही हो, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊंगा तो फिर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम मैच जीत सकती है। यकीन मानो अगर आपका ये प्रेडिक्शन सही हो गया तो सेवेंटी परसेंट कॉन्टेस्ट आप ऐसे ही ऑन कर सकते हो। TRS की टीम ने आखिरी के जो अपने पांच मैचेस खेले हैं ना, उसमें से दो मैचेस जीत करके आ रही है और तीन मैचेस हार करके आ रही है। वहीं सामने जो फॉल की टीम ने आखिरी के जो अपने पांच मैचेस खेले हैं उसमें से एक मैच जीत करके आ रही है, बाकी का जो चारों ही मैचेस हार करके आ रही है। तो मैं आपको ये कहूँगा कहीं ना कहीं TRS के प्लेयर्स को हम ज़्यादा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करते वाले हैं। वहीं का इस मैच के मैं पिच रिपोर्ट के बारे में बात करूं तो ये जो मैच होने वाला है ये आपको देखने को मिलने वाला है Barcelona के ओलंपिक ग्राउंड के मैदान के ऊपर। यहाँ पे आपको आखिरी के पांच मैचेस में एक सौ सोलह रन के करीब का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है, यानी कि रन जो यहाँ पे इजीली बन रहे हैं। लेकिन हाँ, जो भी टीम को मैच जीतना हो रहा है उसके बॉलर्स को भी यहाँ पे मिनिमम छह से आठ विकेट मिल ही मिल जा रहे हैं, यानी कि बॉलर्स को भी लेकर के चलना होगा। बात करें एक एक प्लेयर के एनालिसिस के बारे में तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने विकेट कीपिंग सेक्शन में। तो सबसे नंबर वन चॉइस रहेगा जिसका नाम है एच, यहाँ से एच मीर अली, जो कि बल्लेबाजी में ओपनिंग करने वाला है। एज अ विकेट कीपर खेल रहा है, हर मैच ओपनिंग के लिए आ रहा है तो रन जरूर बना करके दे रहा है। तो ऐसा मजबूरी कहा जाए या फिर एज अ अकेला प्लेयर या आपके लिए जरूरी प्लेयर रहने वाला है। इसके अलावा कोई मतलब कोई भी अच्छा प्लेयर आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में देखने को नहीं मिलने वाला। बात करें यहाँ से बल्लेबाजी ऑप्शन है तो नंबर वन चॉइस एस अंसार, जो कि बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करेगा TRS की टीम को से और बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके देने वाला है, यानी कि पूरी तरीके से बल्लेबाजी का भी मौका मिलेगा, बॉलिंग का भी मिलेगा। तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए इस मैच के लिए केवीसी के लिए भी नंबर वन चॉइस बन सकता है। उसका सेम वही ये अंसार का भी है। शुरू के कई मैचेस में बल्लेबाजी में प्रमोट किया गया था, लेकिन आखिरी के मैचेस में बल्लेबाजी क्रम थोड़ा नीचे किया गया, सिक्स नंबर करीब। लेकिन हाँ, बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करके देगा। नाम भले ही बल्लेबाजों में, लेकिन काम आपको ये भी ऑलराउंडर्स वाला करके देने वाला है। बल्लेबाजी में सिक्स नंबर पे आएगा, बॉलिंग से दो, दो ओवर पूरा करके देने वाला है। ऐसा ऑलराउंडर जरूरी प्लेयर रहने वाला है। उसके बाद यहाँ से एन नईम हुसैन शाह की बात करो तो बल्लेबाजी में ओपनिंग करने वाला है, बल्लेबाजी में जो है ओपनिंग करने वाला है और आखिरी के हर मैच आपको रन बना के दे रहा है। यहाँ पे सेवेंटी सिक्स पॉइंट्स, यहाँ पे सेवेंटी फोर, यहाँ पे बीस और एक यहाँ पे भी मैच गया वो इक्कीस तो पॉइंट्स दिला करके जा रहा है। आखिरी की दोनों मैचेस में ओपनिंग करने वाला है फैल्को की टीम की ओर से, तो जरूरी प्लेयर रहने वाला है। बाकी इसके अलावा कोई मतलब कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। एम रसूल बल्लेबाज में नौवे दसवें नंबर करीब आएगा। बॉलिंग से आपको मैक्सिमम मैक्सिमम एक ही ओवर बॉलिंग करने वाले, तो यही रीजन है कि इसको लेकर के चलना नहीं है। बाकी यहाँ से सबका बल्लेबाजी क्रम काफी ज्यादा नीचे देखने को मिलेगा, सिर्फ एक यू शहजाद प्लेयर है जिसका बल्लेबाजी क्रम कई बार तीसरे पे और कई बार सेवन नंबर पे भी कर दिया गया, तो कुछ भी कंफर्म नहीं है। तो यहाँ पे इन तीनों के अलावा कोई मतलब कोई भी अच्छा प्लेयर नहीं है, चाहे वो आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो या फिर जीएल की टीम बना रहे हो, दस टीम बना रहे हो या फिर सौ टीम बना रहे हो या फिर सिर्फ एक ही टीम बना रहे हो, तो यही तीनों बल्लेबाजों को लेकर के चलना है। बात करें अपने ऑलराउंडिंग ऑप्शन है तो नंबर वन चॉइस आप प्लेयर रहेगा अली मीर, जो कि आपको मैक्सिमम मैचेस के अंदर दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है। कई मैचेस में एक ओवर बॉलिंग भी कर रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस आपको हर मैच से लगभग करने की कोशिश कर रहा है। बल्लेबाजी में भी आपको पांचवें छठे नंबर पे नजर आ जाएगा, प्लस हाँ एक से दो ओवर बॉलिंग भी आपको करके देने वाला है। उसके बाद यहाँ से शाहबाज अहमद को भी लेकर के चलूंगा, जो कि आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी पूरा करके देने वाला है। दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा है हर मैच में। अब बल्लेबाजी में भी आपको सिक्स सेवन नंबर करीब नजर आ जाएगा, यानी कि ऐसा ऑलराउंडर आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगा। दिलावर हुसैन के साथ जाऊंगा, जिसने आखिरी के दोनों ही मैचेस में बॉलिंग से दो दो ओवर पूरा कर रखा है, यानी कि एज अ बॉलर मैं ज्यादा लेकर के चलूंगा। अब बल्लेबाजी में आपको पांचवें नंबर पे नजर आ जाएगा, यानी कि रन बना करके आप भी आपको दे करके जा सकता है और बॉलिंग से भी आपको कंट्रीब्यूट दे करके जा सकता है। ऐसा ऑलराउंडर आपके लिए जरूरी प्लेयर रहने वाला है। अब इसके बाद देखो तीन ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने शुरू के मैचेस में बहुत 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 अच्छा परफॉर्मेंस किया, लेकिन आखिरी के मैचेस में इनको मौका नहीं मिला। पहला नाम है अमीर हमजा, आखिरी मैच एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया, उससे पहले भी एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया, उससे पहले भी एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किया। शुरू के मैचेस में इसने दो दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रखा था, जहां पे इसका परफॉर्मेंस भी काफी अच्छा था। बल्लेबाजी में पांचवें नंबर पे आया हुआ है। एक मैच बीच में ऐसा क्या हुआ जहां पे निन्यानवे पॉइंट दिला के आया हुआ है, जहां पे इसने 21 बॉल पे 58 रन की पारी खेल करके दिया हुआ है और वहां पे आपने देखा था कैचेस भी पकड़ के दिया हुआ था। प्लेयर काफी शानदार है, लेकिन बल्लेबाजी क्रम काफी नीचे है पांचवें नंबर पे और टी टेन का मैच है तो यही रीजन है कि लेकर के नहीं चल रहा हूँ। और बॉलिंग से भी आखिरी के मैचेस में मौका मिला नहीं है। आदिल सरवार जो कि बल्लेबाज में ओपनिंग के लिए आ रहा है, आखिरी मैच में फ्लॉप हुआ, उससे पहले दोनों ही मैचेस में रन बना करके दिया हुआ है, उससे पहले भी तीनों ही मैचेस में फ्लॉप हुआ। प्लेयर काफी शानदार है, अगर इसको बॉलिंग का भी मौका मिले तो ऐसा ऑलराउंडर आपके लिए नंबर वन प्लेयर बन सकता है, लेकिन बॉलिंग का मौका मिल नहीं रहा है। अब बल्लेबाज में ओपनिंग कराया जा रहा है। अगर आपको लग रहा है कि फैल्को की टीम में जीतने वाली है तो बिना कुछ सोचे आदिल सरवार को जरूर लेकर के चला, क्योंकि ओपनिंग करने वाला है। आगे के प्लेयर्स की बात करूंगा उससे पहले आप में से जितने भी लोग अभी तक हमारे टेलीग्राम सर को ज्वाइन नहीं हुए हो तो ज्वाइन जरूर जाना, क्योंकि टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम होगी, इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए आगे आने वाले जितने भी मैचेस में मैं पैसे लगाने वाला हूँ टेलीग्राम सर को आपको फ्री में शेयर करूंगा, तो फ्री की चीज़ को मिस मत करना। हमारे टेलीग्राम सर का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में मिल जाएगा। करना कुछ भी नहीं है, जिस भी वीडियो को आप देख रहे हो उसके टाइटल के ऊपर आप क्लिक करोगे, टच करोगे तो सीधे सीधे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप सीधे सीधे हमारे टेलीग्राम सर को पहुंच जाओगे। नाम ले तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन में जाना, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा, तो ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना। मैं यहीं पे अपनी खुद की फाइनल टीम आपको शेयर कर दूंगा, जिस भी टीम से मैं खुद पैसे लगाऊंगा।
आगे आने वाले मान लो फ्री गिवअवेज वगैरह कहीं होगा तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा इन्फॉर्मेशन के साथ। उसके बाद यहाँ से तनवीर इकबाल, एक ऐसा प्लेयर जिसको आखिरी के मैचेस में एक ओवर भी बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला, एक नहीं दो नहीं तीन तीन मैचेस में। लेकिन आप शुरू के मैचेस का परफॉर्मेंस देखो, हर मैच में ये दो ओवर बॉलिंग पूरा कर रहा था। यानी कि अगर शुरू का जो परफॉर्मेंस है, अगर शुरू का मौका जो है इसको वापस दिया जाए तो वापस से आपको इसी तरीके का परफॉर्मेंस करके दे सकता है बिना कुछ सोचे। प्लेयर काफ़ी शानदार है, लेकिन मौका मिलने की देरी है। आखिरी के तीन मैचेस में इसने एक ओवर भी बॉलिंग नहीं कर रखा है। अब बल्लेबाजी में भी सिक्स नंबर पर आएगा, यानी कि एज ऑलराउंडर प्लेयर काफ़ी शानदार है, अगर मौका मिल जाए तो फिर यानी कि तनवीर यहाँ से इकबाल हो गया, अमीर हमजा हो गया, ये दोनों को मौका ही नहीं मिल रहा है। आदिल सरवार ओपनिंग कर रहा है, आप इसको लेकर के चल सकते हो। बात करें यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है तो नंबर वन चॉइस आपके लिए रहेगा मोहसिन रजा, जो कि आपको TRS की टीम से कैपेसिटी कर रहा है, बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करके दे रहा है, बल्लेबाजी में दसवें नंबर करीब आ रहा है, ऐसा बॉलर आपके लिए जरूरी प्लेयर है। एम रफे बल्लेबाजी में भी आपको फोर फाइव नंबर पे नजर आ जा रहा है, प्लस आपको बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करके दे रहा है। आखिरी के दोनों मैचेस का परफॉर्मेंस देखो, उससे पहले कहीं पे भी खिलाए नहीं गए, दो ही मैचेस खिलाए, दोनों ही मैचेस में परफॉर्मेंस काफी ज्यादा हाई लेवल का करके दिया हुआ है। तो ये भी आपके लिए ऐसा वीसी जीएल के लिए एक अच्छा प्लेयर रहने वाला है ग्रैंड लीग के लिए। उसके बाद यहाँ से जैद हैदर आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रह सकता है, जो कि हर मैच में दो ओवर बॉलिंग पूरा करा है, शुरू के मैचेस में खिलाया नहीं गया, दो ही मैचेस खिलाया गया, दोनों मैचेस में परफॉर्मेंस काफी ज्यादा अच्छा करके दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ से ए आरिफ की बात करूँ तो एक ओवर के करीब आपको बॉलिंग करके देगा, कई मैचेस में दो ओवर बॉलिंग भी कर दे रहा है, लेकिन मैक्सिमम मैचेस के अंदर एक ओवर ही बॉलिंग करके दे रहा है। एज एज अ बॉलर आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रह सकता है। अवेश अहमद को भी आखिरी मैच एक ओवर बॉलिंग करने का मौका बिल्कुल भी नहीं मिला, उससे पहले सिर्फ एक ओवर बॉलिंग किया, लेकिन उससे पहले के मैचेस में आप देखो यहाँ पे दोनों ही तीनों ही मैचेस के अंदर परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा करके दिया हुआ है। तो जब भी बॉलिंग से मौका मिलेगा अच्छा प्लेयर है, अच्छा परफॉर्मेंस करके देगा। एम सेराज हर मैच में दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दे रहा है। आर अली ने भी आखिरी के मैचेस में एक ओवर भी बॉलिंग नहीं कर रखा है दोनों तीनों मैचेस के अंदर, लेकिन शुरू के मैचेस में दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करा था, वहाँ पे इसको दो दो विकेट भी मिल रहे थे। उसके अलावा यहाँ से कोई भी अच्छा प्लेयर है नहीं। अब आपको लेकर के किसको चल सकते हो, आप यहाँ से अवेश अहमद को लेकर के चल सकते हो और ए आरिफ को लेकर के चल सकते हो। फिलहाल के लिए आर अली को बॉलिंग का मौका नहीं मिल रहा है तो लेकर के नहीं चलूंगा। ये दोनों के ऊपर अपने जीएल की टीम में रोटेशन में यूज कर सकते हो, एम सेराज को मिस करके चल सकते हो, प्लेयर उतना शानदार है नहीं। बात कर लेते हैं अपने कैवीसी के बारे में, जो कि एक स्मॉल लीग की टीम के लिए बहुत जरूरी है। उससे पहले देखो मैं अपने पूरे पैसे जो है इस मैच के अंदर मैं अपने पूरे पैसे जो है इलेवन चैलेंजेस आपको ऊपर लगाने वाला हूँ। रीजन इलेवन चैलेंजेस आपको आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है ना, सबसे ज़्यादा आपको लोअर फीस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने पे बस एक बार अपने हज़ार रुपये लगाओ, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ पैंतीस फीस रुपये। दस हज़ार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ और सिर्फ पैंतीस फीस रुपये। उसके ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट जो बोनस के भी पैसों का यूज़ करने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजेस और स्पोर्टेसी दोनों ही ऐप का लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जाओ भी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है इलेवन चैलेंजेस और इस पोतेसी पे ही लगाने वाला हूँ। मैं अभी टीम में कैप यहाँ से लेकर के चलने वाला हूँ, जिसका नाम आपको देखने को मिलने वाला है। यहाँ से ये अंसार को वीसी सोच रहा है संसार और ये अंसार को लेकर के चलूँ। बाकी इसके अलावा आपके लिए एक और अच्छा प्लेयर रह सकता है अली अमीर, यह भी आपके लिए one of the best player इस मैच के लिए बन सकता है। उम्मीद है दोस्तों एक प्लेयर का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो और जाने का लाइन पास जाने का हमारी खुद की फाइनल टीम से हो टेलीग्राम सर को ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में अक्सर सबसे पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा।